चले थे प्रशांत किशोर ममता को बंगाल जित्वाने पर पाटी ही तुडवा बैठे। इन दिनों प्रशांत किशोर पर एक ही कहावत चरितार्थ होती है, आय थे हरी भजन को ओटन लगे का पास। चरिनावी विश्लेशन में निपुन, प्रशांत किशोर आये तो थे ममता बिनर जी का सिंग हासन बचाने लिकिन ममता को गाजे बाजे के साथ चत्ता से बाहर खदेरने की पूरी व्यवस्था कर गए। पिछले कुछ दिनों से पच्चिम बंगाल में सत्तधारी पाटी त्रणमूल कॉंग्रेस की हालत बहुत ही जादा खराब है। कॉंग्रेस के नीता किस हद तक प्रशांत किशोर से नाराज है या अप नव भारत टाइम्स की रिपोर्ट से अच्छी तरह समच सकते हैं। कई नेताओं ने आरोब लगाया है कि त्रणमूल कॉंग्रेस अब प्रशांत किशोर की पाटी अधिक लगती है। नव भारत टाइम्स के रिपोर्ट के अंचनु सार्थ क्या हमें प्रशांत किशोर से राजनिती सीखने की जरुएत है? यदि पश्चिम बंगाल में त्रणमूल कॉंगरेस को जटका लगता है तो इसके लिए सर्फ त्रणमूल कॉंगरेस के विधायक नियामत शेक खुले आम ये बाते कहते हैं तो पूरी तस्वीर सामने आने लगती है इसे पता चलता है कि किस तरह TMC के अंदर प्रशांत की शोर को लेकर नाराज की है परन्तु बात यही पर नहीं रुकी रिपोर्ट में आगे ये भी कहा गया कूच बिहार के विधायक मिहीर गोस्वामी भी अपना गुस्या खुले आम दिखा चुके है गोस्वामी ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर पूछा कि तरणमूल कॉंग्रेस सचमुच मम्ता बिनर जी की पार्टी है ऐसा लग रहा है इस पार्टी को किसी कॉंट्राक्टर के हाथ में सौप दिया गया है ये गतिविधिया तरणमूल कॉंग्रेस के लिए चिंता जनक बात है क्योंकि धीरे धीरे आप उसके कदावर नेता भी पार्टी का साथ छोड़ रहे है उधारन के लिए एक समय पर तरणमूल कॉंग्रेस के संकट मोचक माने जाने वाले शुबेंदू अधिकारी भी आप बगावती तेवर दिखा रहे है इससे पहले अरजुन सिंग और मुकल रॉय जैसे निताओं ने ममता बेनर जी की हेकड़ी की कारण पार्टी छोड़ दी थी और अब प्रशांत किशोर स्तीदी को समालने की बज़े उसे और बिगारते ही चले जा रहे है सच कहें तो यदि प्रशांत किशोर ने अपने उत्तर प्रदेश के चुनावी अभ्यान से तनिक भी सीखली होती तो उन्हें समझ होती कि आप चाहे कितने ही योग्य क्यों नहों पर आप गज़े को घोड़ा, कच्छवा या चीता नहीं बना सकते जब 2017 में उत्तर प्रदेश में चुनाव होने थे, तो कॉंग्रेस की लोग प्रियता अलगभग न के बराबर होने के बावजूद, पहले प्रशांत किशोर ने उसका दामन थामा और फिर उसका गडबंधन समाजवादी पार्टी से कराया, जिसके कॉंग्रेस के बिना उत बहुमत प्राप्त करते हुए, 325 सीटों के साथ 15 साल बाद सत्ता प्राप्त कर ली थी, लेकिन प्रशांत किशोर ने कोई सीख नहीं लेते हुए, 2019 में बंगाल में सत्ता धारी चुनमूल कॉंग्रेस का दामन थाम लिया, जिसकी लोग प्रियता पार्टी कारिकरताओं की गुंडाई के कारण रसातल में जाने लगी थी, जिस प्रकार से पार्टी में अब अंधरूनी कला बढ़ती जा रही है, उसे देखते हुए ये कहना गलत नहीं होगा कि प्रशांत किशोर आये तो थे ममता बनरजी को जिताने, पर लगता है कि उनकी तुनमूल कॉंग्रेस भाजपा को बंगाल सौपेगी